नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, कहने की बात नहीं है कि मैं रोज़ जो है वो आपके लिए हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड वीडियोस लाता हूं, लेकिन आज का ये एक सिंगल वीडियो आपके लाखों रुपए बचा सकता है। दोस्तों, मैं बिल्कुल भी मजाक नहीं कर रहा हूं, मैं फैक्ट के द्वारा समझाने का कोशिश करूंगा कि किस तरह से अपने कीमती पैसे को आप बचा सकते हैं, वो भी अपने छत dhalai के समय। जी हाँ फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं जिस साइट पे मैं आया हूँ यहाँ पे dhalai की जो है वो तैयारियां पूरी कर ली गई है। अब सिर्फ और सिर्फ जो है वो casting बची हुई है और यही सबसे अच्छा समय है। आप समझ सकते हैं कि अपने छत के लिए कितने mm सरिया का इस्तेमाल करें। दोस्तों, आपको मैं आपको दो तरह के सरिया का डायमेंशन बताऊंगा, उसका कॉम्बिनेशन से आप एक अच्छा छत ढलवा सकते हैं। बहुत से लोगों के मन में गलतफहमी रहती है या फिर किसी के द्वारा वो सुने रहते हैं कि जितना मोटा सरिया दीजिएगा उतना ही ज़्यादा जो है वो छत मजबूत होगा। ऐसा बिल्कुल भी दोस्तों नहीं है। इसका कारण है दोस्तों कि अगर आप छत के सरिया को मोटा कर देंगे तो जाहिर सी बात है उसका वजन भी बढ़ जाएगा और आपके छत के नीचे कोई भी सपोर्ट दोस्तों नहीं रहता है। दीवार को अगर छोड़ दिया जाए, फ्लोर बीम को छोड़ दिया जाए तो बीच में रूम के कोई भी सपोर्ट नहीं रहता है दोस्तों। अगर आप भारी सरिया का इस्तेमाल करेंगे, कंक्रीट का भी वजन होगा, तो वो क्या होगा, बीच से ही दोस्तों आपका छत नीचे की तरफ टेढ़ा हो जाएगा, टूट जाएगा दोस्तों। इसलिए आपका पैसा भी वेस्टेज हो जाएगा और आपका जो है वो काम भी सही नहीं होगा। मैं आपको चलिए बताता हूं कि कितने mm का इस्तेमाल करें, क्योंकि आप कंसेप्ट समझ चुके हैं कि एक्चुअल में क्या चीज़ हम लोगों को ज़रूरत है। जो चीज़ ज़रूरत है उसको करते हैं, जो ज़रूरत नहीं है उसको छोड़ देते हैं। दोस्तों ये देखिए, जहां पे मैं उंगली लगा रहा हूं, इस बार को ध्यान से देखिए, ये हमारा मेन बार है दोस्तों, और अभी मैं जिस उंगली को छू रहा हूं वो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार है। आप यहां तक समझ गए। मेन बार को मैं आपको दिखाता हूं कि मेन बार कितना mm का इस्तेमाल किया गया है और उसके बाद और कुछ जानकारी आपको दूंगा। ये देखिए, यहाँ पे थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ, वन जीरो टेन, यहाँ पे टेन लिखा हुआ साफ तौर पे आप देख रहे होंगे मेरे उंगली के पास में। तो ये हमारा जो मेन बार है वो कितना का है, दस mm का है दोस्तों। दस mm का मेन बार इस्तेमाल किया गया है। मेन बार को किस तरह से पहचानना है, कहाँ पे रहता है, किस तरह से लगाया जाता है, इस छोटे से वीडियो में ही आपको मैं बताने वाला हूं दोस्तों। आप वीडियो देखते रहिएगा। चलिए अब मैं आपको बताता हूं, ये जो बार देख रहे हैं ये है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार है, ठीक है। अब मेन बार डिस्ट्रीब्यूशन बार में अंतर मैं आपको समझा देता हूं। ये मेन बार है और इस तरह से देखिए, आपको शायद वीडियो में पता नहीं चल रहा होगा लेकिन अब क्लियर हो जाएगा। जो मेरे उंगली के साथ में है दोस्तों, नीचे में है, वो है मेन बार, और जो मेरे उंगली के ऊपर में है वो है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार।
जो उंगली के ऊपर में है उसका डाया हमेशा कम रहेगा। और ये कितना का है, ये है जो है वो आठ एम एम का सरिया है दोस्तों। तो आप देख रहे हैं मेन बार दस एम एम का है और डिस्ट्रीब्यूशन बार ऊपर वाला बार यानी कि आठ एम एम का है। तो दोनों के कॉम्बिनेशन से आप एक अच्छा, हल्का, मजबूत और टिकाऊ छत ढलवा सकते हैं और अपने कीमती पैसा को दोस्तों बचा सकते हैं। जब हमारा काम आठ एम एम में हो जा रहा है तो दस एम एम का सरिया क्यों लगाना है? ठीक है, बात को समझिए और समझदारी से काम लीजिए दोस्तों, आपके पैसे बचेंगे और साथ ही साथ उसका यूज आप घर की सजावट में कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।